All of you, Radhe Radhe.
Radhe Radhe.
स्वागत है आपका Mata ki rasoi में। तो चलिए आज आपको दिखाती हूँ कि आज क्या बनने वाला है। आज बनने वाले हैं अचारी बैंगन। तो चलिए शुरू करते हैं आपको अचारी बैंगन की विधि बताने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको मसाले बता देती हूँ। अचारी बैंगन में सबसे पहले आपको ये अचार का जो मसाला होता है इसको रखना है, लगभग एक चम्मच जो टीस्पून होता है। मिर्च रखनी है, हल्दी पाउडर है, नमक है, सब्जी मसाला है, धनिया पाउडर है और ये हींग है। और यहाँ पर आप छोटे छोटे बैंगन देख रहे हैं, इसको हम बीच में से कट करेंगे और उसको एंड तक नहीं कट करेंगे, जुड़ा रहने देंगे। ठीक है, अभी आपको कट करके दिखाते हैं कि किस तरीके से कट करना है। और ये यहाँ पर एक नींबू रखा हुआ है, इसको भी निचोड़ेंगे।
जो मसाले में निचोड़ेंगे,
ठीक है, ये इस मसाले में निचोड़ेंगे ताकि और टेस्ट आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं बैंगन को कट करने के लिए। ये देखिए इस तरीके से बीच में से कट करके, ये देखो ये क्रॉस कट होता है ना, ये कट लगा देना है, ये देखो, और जुड़ा रहने देना है। इसी तरीके से आपको सारे बैंगन कट कर लेने ताकि इसके अंदर मसाला फिल किया जा सके। कितने सुंदर लग रहे हैं। देखिए बैंगन कट हो चुके हैं और ये आप मसाला देख रहे हैं। अब इस मसाले में हम ये जो नींबू है ये नींबू निचोड़ेंगे और सरसों का तेल डालेंगे ताकि ये मसाला अच्छे से लिक्विड फॉर्म में आ जाए। ठीक है, अब इसमें नींबू को भी निचोड़ देंगे। ये देखिए आपको ऐसे दिखाते हैं। इसी तरीके से आपको ये नींबू निचोड़ लेना है और ये मसाला मिक्स कर लेना है। ठीक है, मसाला मिक्स करेंगे अच्छे से और ये बहुत ही टेस्टी फॉर्म बन जाएगा, एकदम से बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट मिक्सर बन जाएगा। इसको फील करेंगे बैंगन में, एक एक करके सारे बैंगन में इसे फील कर देंगे।
थोड़ा सा तेल और डाल दो, थोड़ा कम पड़ गया है।
हाँ, चेक करते रहेंगे कि कितना लिक्विड फॉर्म मतलब अच्छे से फील हो सकता है, तो आप तेल की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। ठीक है, ये देखो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसको एक एक करके छोटे छोटे से जो बैंगन है जिसमें कट लगाए हैं उसको उठाते जाएंगे और उस बैंगन में इसको भरते जाएंगे अच्छे से। अब ये देखो बैंगन को उठाया और वो जो चार कट लगाए थे उसमें इस तरीके से भर देंगे।
खोला और इसके अंदर भर देंगे,
इसी तरीके से सारे बैंगन भर लेंगे। ये देखो ऐसे भर के सारे बैंगन रेडी करते रहने हैं।
उधर रख देते हैं।
ये देखो आपको भी इसी तरीके से सारे बैंगन में मसाला भर लेना है। पर हमने ये कढ़ाई रख दी है, अब हम फ्लेम को ऑन करेंगे। ये हमने फ्लेम को ऑन किया और यहाँ पर आप ये मसाला देख रहे हो, जो मसाला थोड़ा सा बच गया था उसमें हमने एक टमाटर काट कर रख दिया है और इससे क्या होगा, मसाला भुनने में आसानी हो जाएगी। तो हम अब हम डालेंगे इसमें तेल।
ये डाला हमने तेल। तेल को थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में डालेंगे थोड़ी, क्योंकि अचारी बैंगन बन रहे हैं तो थोड़ा अचार वाली फीलिंग होनी चाहिए।
क्योंकि अचारी है ना इसलिए।
अचार में थोड़ा सा तेल पड़ता है और सरसों का तेल ही डालना तो ज़्यादा टेस्टी बनेंगे, कोई और तेल यूज़ मत करना, ठीक है, क्योंकि सरसों का तेल से ही ज़्यादा टेस्ट आता है अचारी बैंगन में। और यहाँ पर ये थोड़ा सा मसाला था, इसमें एक टमाटर कट कर लिया है और ये मसाला भूनने के काम आएगा। और यहाँ पर हमारे बैंगन भी एकदम रेडी हो गए हैं।
ये भी डालना है, ये
और तड़के में ये जो पचफोरन मसाला होता है जिसमें सौंफ होती है और राई होती है, कलौंजी होती है, जीरा होता है और मेथी के कुछ दाने होते हैं, तो इसको पचफोरन मसाला बोलते हैं। आप ये घर में रेडी कर सकते हैं। अगर आपको ये रेडी नहीं करना है तो ये ऑलरेडी रेडी किया हुआ भी मार्केट में मिलता है, आप लेकर आ सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है इसे तड़का लगाने पर। तो चलिए अब शुरू करते हैं। ये तेल बिल्कुल गर्म हो गया। अब इसमें हम पचफोरन तड़का डालेंगे और ये जो टमाटर कट किए हुए हैं मसाले के साथ मिक्स किए हुए, इसको भी डाल देंगे और अच्छे से इसको भूनेंगे। ये देखो, इसको अच्छे से भूनेंगे। और जब हम इसमें बैंगन को डालेंगे भूनने के बाद तो पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे, इसको इसी तेल की स्टीम में बनने देंगे ताकि ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाए। पानी डालने की वजह से इसका टेस्ट खराब हो जाएगा।
थोड़ा सा डालूंगी। अभी मसाला डाल धो के डालूंगी जरा सा,
हाँ, ये देखिए, अगर पानी की क्वांटिटी है तो वो बिल्कुल जरा सी पड़ेगी, बिल्कुल इतनी जो कि स्टीम के लिए काम आए, बस बस इतनी सी। और उसमें बिल्कुल भी ज़्यादा पानी की क्वांटिटी नहीं डालनी है ताकि ये जो बैंगन इसमें जब स्टीम से बने तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बने और पानी का फ्लेवर इसमें ज़्यादा ना पड़े, क्योंकि इसमें हम ग्रेवी वाला नहीं बना रहे हैं, बिल्कुल सूखे सूखे बना रहे हैं अचार जैसे, तो हम ऐसे स्टीम में बनाएंगे इसको। तो थोड़ा सा वेट करते हैं मसाले के भुनने का। ये मसाला भुनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसमें एक एक करके बैंगन को डाल देंगे। याद रहे कि आप इसमें पानी मत डालना ताकि मसाला जो है ये भुने हुए मसाले में स्टीम से ही बनेंगे, ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। पानी वही वो जो एक चम्मच जिसको कहते हैं टीस्पून, उतना ही डाला था, थोड़ा सा उस मसाले को धोकर डालने के लिए, बस पानी का इसमें यूज़ नहीं करना है, ये ऐसे ही बनेंगे। तो अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम ढककर रख देंगे और आधे घंटे बाद ये तैयार हो जाएंगे। और बीच बीच में हम इसको चेक करते रहेंगे कि कितनी स्टीम लगी है और कितने तैयार हुए हैं। आधे घंटे में लगभग ये पूरी तरह से तैयार हो जाएंगे। तो चलिए अब हम इसमें कैप लगा देते हैं। अब ये देखो, इसमें हम कैप लगा देंगे और आधे घंटे और आधे घंटे तक ये बनने के लिए इसको छोड़ देंगे, लेकिन बीच बीच में इसको हम चेक करते रहेंगे, ठीक है।
और इसको सिलो। ये मैंने स्लो कर दिया।
आधे घंटे में बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। तो मिलते हैं आपको इसके बनने के बाद। देखिए अब हम चेक करते हैं, आधा घंटा हो चुका है। वाह, कितने खूबसूरत बैंगन बनकर बिल्कुल रेडी हो गए हैं, अचारी बैंगन। ये देखो, अब हम करेंगे फ्लेम को ऑफ। अब ये रेडी हो गए हैं।
तो ये देखिए, ये है अचारी बैंगन का फाइनल लुक। आप भी ये अपने घर में बनाइए, खुद भी खाइए, अपनी फैमिली को भी खिलाइए। मिलते हैं आपको Mata ki rasoi में नेक्स्ट recipe में। तब तक के लिए राधे राधे।
राधे राधे।